साथियों, मैं सतरंज का बहुत जानकार तो नहीं हूँ लेकिन इतनी समझ है कि सतरंज के पीछे चिपी भावना और इसके नियमों के माइने बहुत गहरे होते हैं जैसे सतरंज के हर महरे की अपनी यूनिक ताकत होती है उसकी यूनिक शमता होती है अगर आपने एक महरे को लेकर सही चाल चल दी उसकी ताकत का सही इस्तमाल कर लिया तो वो सबसे शक्तिशाली बन जाता है यहां तक की एक प्यादा यानि जी से सबसे कमजोर मना जाता है वो भी सबसे ताकतवर महरा बन सकता है जरुरत है तो सतर्ता के साथ सिर्फ सही चाल चलने की सही कदम उठाने की फिर वो प्यादा या सिपाई चेजबौर्ड पर हाथी उंट या वजीर की ताकत भी हासिल कर लेता है साथियो चेजबौर्ड की यही खासियत हमें जीवन का मड़ा संदेश देती है सही सपोर्ट और सही माहुल दिया जाए तो कमजोर से कमजोर के लिए भी कोई लक्ष असंबव नहीं होता कोई कैसी भी पुष्ट भुमी से हो कितनी मुश्किलों से आया हो पहला कदम उठाते सबाए अगर उसे सही मदद मिल जाए तो वो शक्तिशारी बनकर मन चाहे नतीजे ले सकता है